आप सब देखिए जुलाई का महीना है और जुलाई के महीने में धान लगते हैं लेकिन आप देखे चीटियां हैं और चीटियों के बिल के पास बहुत सारे धान के छिलके आप ध्यान देंगे इसको तो यह धान नहीं है धान के छिलके देखे थोड़ा जूम करते हैं जुम करने के बाद आप ये देखे, ध्यान से देखे, तो छिलके ही छिलके देखे, डबल डबल है, तो छिलके ही छिलके दिखाई दे रहे हैं, ये देखे, ये सब छिलके हैं, इसमें से जो चावल है, चावल इन्होंने निकाल लिया है, तो देखे, चीटियां कितनी बुध निकाल देती हैं अब ये देखिए आपको आशर होगा कि जुलाई में अगर चीटियों के बिल के पास ये सब पाया जा रहा है तो इसका मतलब है कि इन्हों ने अक्टूबर नौंबर में इन्हों ने धान को एकठा किया होगा तो बहुत ही चालाक और समाजिक प्राणी है च चीटियों को तो हम ऐसा कहा जाता है कि इनका संगठन बहुत मजबूत होता है और देखे पंक्तिबध होके चलती है जबकि मानुस समाज इतना पंक्तिबध होकर नहीं चलता जितना चीटिया चलती है तो ये इनके समाजिकता का और इनकी एकता का बहुत बड़ा परमाड ह आप दूसरा इनके बुद्धमत्ता का पर्मार आप इसमें देख रहे हैं देखे बहुत सारे चीटियां दिख रहे हैं आपको चीटियों का बिल दिख रहा है और इस अब धान को निकाल रहे हैं तो यह जब हमने देखा तो हमें भी बहुत आश्र हुआ और जब आश्र हुआ तो हमने कहने इसका पर्मार तो सब के पास जाना चाहिए अब आप सोच रहेंगे जुलाई का महीना तो इसमें दिख नहीं रहा है लकिन अभी आगे देखेंगे इसी वीडियो में आपको धान के खेत भी दिखेंगे तो धान के खेत जब आप देखेंगे तो आपको निश्चित ही लग जाएगा कि ये जुलाई का ही महीना देखें बगल के जो खेत हैं सन्में धान अभी लग रहा है तो आप जानते हैं कि उत्तर भारत में जुलाई में धान च्यादा ता लगते हैं और जबकि अंपी वगरा में तो थोड़ा सागस तक ले जाते हैं, लेकिन उत्तर प्रदेश में मौसम हमेशा जुलाई से ही धान के रुपाई का होता है, तो उस समय तो धान के रुपाई हो रही है, और इधर चीटियों के बिल से धान के छिलके निकल रहे हैं, और चावल इ यही चीज़ दिखाते हैं, एक से हो जाता तो आपको लगता है कि नहीं नहीं यह तो एक बिल में किसी तरह से कोई चमतकार हो गया होगा, तो यह देखे, दूसरा है, तीन को मिला कर चीटियों के तीन बिल हमने यहां देखे थे, तीनों बिल में ऐसा था, आप देखे, धान के ही पौधे हैं कहीं घास तो नहीं है कि घास जमी हो और हम उसको धान के पौधे कह दें तो आप देखिए खेत में देखिए धान एकदम के लिए लगा हुआ है